नमस्कार, आप देख रहे हैं First India News और आपके साथ में Vijendra Solanki. Most wanted Papla Gurjar गिरफ्तार कर दिया गया है और अब उसको जयपुर लाने की तैयारी की जा रही है। लेकिन सुपर Exclusive तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सुपर Exclusive तस्वीर जब पपला को पकड़ा गया उस वक्त की तस्वीर है, जिसमें आपको जमीन पर बैठा हुआ जो शख्स दिखाई दे रहा है वही दरअसल Papla Gurjar है। चेहरे पर पुलिस के मुस्कान और उस बीच में रोता बिलखता, और शायद अब उसको एहसास होगा कि अपराध की दुनिया का अंत जब होता है तो किस तरीके से जिंदगी जहन्नुम बन जाती है। सुपर Exclusive तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। पपला को पकड़ा गया है, नाम बदलकर वो रहा उधम सिंह नाम रखा, लेकिन बच नहीं पाएगा, जल्द जयपुर आएगा क्योंकि पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बहुत सी जानकारी ऐसी जो साझा नहीं की जा सकती क्योंकि सिक्योरिटी से जुड़ी। और ये वो आधार कार्ड, आधार कार्ड को देखिए, उधम सिंह नाम से उसने अपने इस आधार कार्ड को बनवाया जिसमें जन्म तिथि लिखी 18 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे। सुपर Exclusive तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। मानकर चलिए, मानकर चलिए कि आधार कार्ड फर्जी होगा, क्योंकि जब आधार कार्ड बनवाया जाता है तो आपकी अंगुलियों के प्रिंट लिए जाते हैं, फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं, आपकी रेटिना स्कैन की जाती है। और यह मुमकिन नहीं कि आधार कार्ड अगर एक बार पपला का बना हो दोबारा रेटिना स्कैन के साथ दूसरा आधार कार्ड बनाया गया हो। या तो इस आधार कार्ड में पूरी जानकारी नहीं या इससे पहले Papla Gurjar का आधार कार्ड बना नहीं होगा। सिर्फ नाम बदलने से आधार कार्ड बनना मुमकिन नहीं है। सुपर Exclusive तस्वीरें सबसे पहले First India आपको दिखा रहा है तीन सुपर Exclusive तस्वीरें। पहली तस्वीर उस आधार कार्ड की जिसमें उधम सिंह नाम Papla Gurjar यानी कि विक्रम सिंह का है, असली नाम विक्रम सिंह, अपराध की दुनिया में Papla Gurjar, और कोल्हापुर से जहां पकड़ा गया वहां उसका नाम उधम सिंह। दूसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें स्काई ब्लू कलर की जिस टी शर्ट में जमीन पर बैठा हुआ शख्स आपको दिखाई दे रहा है वही है मोस्ट वांटेड Papla Gurjar जिसको गिरफ्तार किया गया है। और तीसरी सुपर Exclusive तस्वीर उस मकान की जिसमें एक महिला मित्र के साथ तीसरी मंजिल पर Papla Gurjar रह रहा था, उसको दो घंटे की मशक्कत के बाद पुलिस ने पकड़ा। और मेरे सहयोगी शिवेंद्र मेरे साथ जुड़ चुके हैं। शिवेंद्र, First India तीन सुपर Exclusive तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखा रहा है। पहली आधार कार्ड की, दूसरी जमीन पर लेटे जमीन पर बैठे Papla Gurjar की, और तीसरी उस मकान की जिससे Papla Gurjar को गिरफ्तार किया गया है।
और इसमें जो तीसरी तस्वीर है विजेंदर, वो सबसे महत्वपूर्ण तस्वीर है जिसमें पपला दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये तस्वीर DGP M.L.Lather के पास भी नहीं है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते रहे कि हमने बेपर्दा पकड़ा है Papla Gurjar को। जो आईजी हवा सिंह घुमरिया वो भी कहते रहे कि हमने बेपर्दा पकड़ा है, लेकिन First India पर बिना पर्दा के देखिए Papla Gurjar किस तरीके से पुलिस के पास बैठा हुआ है और गिड़गिड़ा रहा है।
जी।
अगर आप क्लोज देखोगे उसकी तस्वीर को विजेंदर, तो वो एक तरह से रोता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अब उसको अपना अंत नजर पास दिख रहा है।
जी। जी बिल्कुल शिवेंद्र, मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा, बेपर्दा नहीं, दरअसल लाठर साहब ने कहा कि पर्दे के साथ उसको पकड़ा गया है और हम उसको बेपर्दा कर रहे हैं।
जिस तरीके से वो अब बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने, लाठर साहब ने यही कहा कि हमने पर्दे में पकड़ा है। और मैंने और भी कई अधिकारियों से बात की, उनसे पूछा कि साहब हमको आप Papla Gurjar का फोटो दीजिए, तो उन्होंने भी यही कहा कि हमने Papla Gurjar को पर्दे के साथ पकड़ा है। लेकिन इसी का नाम First India है कि बिना पर्दे के Papla Gurjar हमारी स्क्रीन पर है। हमने वो फोटो ढूंढ निकाला है जिसमें वो तमाम लोग भी आपको दिख रहे हैं Rajasthan police के, जिन्होंने कड़ी मेहनत से रात के दो बजे Papla Gurjar को महाराष्ट्र के कोल्हापुर में एक जो तीन मंजिला मकान है जिसे तस्वीर में आप देख रहे हैं, इस मकान की तीसरी मंजिल से विजेंद्र पकड़ा है। और ऐसा बताया डीजीपी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि एमएल एमएल लाठर ने कि पपला के पास जिस समय पपला की गिरफ्तारी हुई है कोई हथियार उस समय पपला के पास में नहीं था, उसने भागने की कोशिश जरूर की। और एक और जो Exclusive जानकारी मुझे मिली है कि जिस महिला मित्र के साथ पपला रह रहा था उसका कोल्हापुर में खासा प्रभाव था।
जी।
वहाँ के स्थानीय पुलिस अधिकारियों से उस महिला की अच्छी जान पहचान थी और पपला को यह भरोसा था कि अगर कभी पुलिस मुझे पकड़ने आएगी तो इस महिला के जो संपर्क हैं, जो यहाँ के महिलाओं से उसकी जो महिलाओं की यहाँ की पुलिस अधिकारियों से जानकारी है, उसका मुझे लाभ मिलेगा। लेकिन इसको ध्यान में रखते हुए, क्योंकि Rajasthan police के पास ये सूचना थी कि जिस महिला के साथ पपला रह रहा है उसके महाराष्ट्र पुलिस में कई अधिकारियों से अच्छी जान पहचान है, और इसी को ध्यान में रखते हुए Rajasthan police ने अपने ऑपरेशन को अंजाम दिया रात के दो बजे, यानी उस समय जिस समय अगर उस महिला को पता भी चल जाए कि उसके दोस्त पपला को कोई पकड़ने आया है तो वो महाराष्ट्र पुलिस के अधिकारियों को सूचना नहीं दे पाए और इसका फायदा मिला।
जी।
और, और भी कई तरह की जानकारियां हमको मिली है विजेंदर।
जी। लेकिन शिवेंद्र, जो तस्वीरें इस वक्त आप देख पा रहे हैं, जो तस्वीरें First India सबसे पहले दिखा रहा है, वो तस्वीर जिसमें Papla Gurjar बेपर्दा है, मैं उस पर थोड़ी सी आपकी टिप्पणी चाहूंगा, क्योंकि रात को दो बजे अगर Papla Gurjar को पकड़ा गया है तो यह तस्वीर रात की तो कम से कम नहीं है।
वो जो महिला थी वो जिम में ट्रेनर थी और पपला,
इसका मतलब यह कि दिन में फ्लाइट में ले जाने से पहले उसकी थोड़ी सी मेहमान नवाजी की गई है, क्योंकि पैरों में ना चप्पल है ना जूते हैं। Papla Gurjar की थोड़ी मेहमान नवाजी की गई है, शायद इसीलिए चेहरे पर दर्द छलक रहा है।
बिल्कुल ये जो तस्वीर है विजेंदर, इस तस्वीर इस इस तस्वीर की भी मैं आपको जानकारी देता हूं विजेंद्र, ये तस्वीर कोल्हापुर के लोकल पुलिस स्टेशन की है। जैसी सूचना मेरे को मिली है, ये तस्वीर लोकल पुलिस स्टेशन की है जहां पपला को पकड़ा गया था और बाकायदा बिना पर्दे के उसका फोटो भी लिया गया है। वो तमाम लोग आपको तस्वीर में दिख रहे हैं जिन लोगों ने Papla Gurjar को पकड़ा है। लेकिन मैं आपका आपका ध्यान एक बार फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ लेकर जाऊंगा।
जी।
जब DGP M.L.Lather press conference कर रहे थे, उनको पत्रकारों ने कहा था कि आप Papla Gurjar की कोई तस्वीर हमें उपलब्ध कराइए, तो डीजीपी ने कहा था कि क्योंकि पर्दे में उसकी गिरफ्तारी हुई है, हमने पर्दा लगाकर उसको पकड़ा है तो उसकी तस्वीर नहीं है। लेकिन First India वो तस्वीर कोल्हापुर से निकाल कर लाया है अपने दर्शकों के लिए, जिसमें Papla Gurjar, जिसको कहा जाता था मोस्ट वांटेड, अपराध का दूसरा नाम, कुख्यात बदमाश, देखिए जब पुलिस ने Papla Gurjar को पकड़ा तो वो किस तरीके से रहम की भीख मांग रहा है, रो रहा है, चिल्ला रहा है, बेचैनी उसके चेहरे पर साफ दिख रही है। जाहिर तौर पर उसको पता है कि अभी तक की जो उसकी मेहनत थी उस पर अब पानी फिर गया है। अब वो Rajasthan police के शिकंजे में है। उस पुलिस के शिकंजे पर जिस पुलिस के इकबाल को पपला ने चैलेंज किया था, पूरे Rajasthan police की बहुत किरकिरी हुई थी जब Papla Gurjar जिस तरीके से फायरिंग करके अपने साथियों की मदद से बहरोड पुलिस थाने से भागा था, वो Papla Gurjar आप First India पर Exclusive देख सकते हैं विजेंद्र, हमारे दर्शक भी, कि किस तरीके से Papla Gurjar को Rajasthan police से जो टीम गई थी, बहुत भारी भरकम टीम गई थी, दो एडिशनल एसपी थे जिनके नाम अभी डीजीपी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताए हैं।
जी।
और अब जो सूचना मिली है कि पुणे से बाई प्लेन जो Papla Gurjar है उसको लाया जा रहा है दिल्ली, और दिल्ली से अभी दोनों विकल्प खुले हुए हैं पुलिस के पास, उसको दिल्ली से वाया फ्लाइट भी जयपुर लाया जा सकता है और सुरक्षा के लिहाज से जैसा डीजीपी ने संकेत दिए थे कि क्योंकि पहले भी वो उसका प्रभाव क्षेत्र है, जिस प्रभाव क्षेत्र से पपला को लाया जाएगा, तो बहुत संभावना है कि दिल्ली से भी Papla Gurjar को फ्लाइट के माध्यम से ही जयपुर लाया जाए।
जी।
लेकिन DGP M.L.Lather काफ़ी खुश हैं। एक और Exclusive जानकारी दर्शकों को दूंगा कि इस ऑपरेशन के बाद DGP M.L.Lather ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से फोन पर बात की है। डीजीपी ने मुख्यमंत्री को पूरे ऑपरेशन के बारे में बताया है। उन्होंने मुख्यमंत्री को ब्रीफ किया है कि किस तरह Rajasthan police ने निगरानी कर कर, ट्रेस कर कर, पल पल की माइक्रो मॉनिटरिंग करके, छोटी छोटी जानकारियां जुटाकर Papla Gurjar को महाराष्ट्र के कोल्हापुर में जाकर पकड़ा और उसको Rajasthan police अब कोल्हापुर से जयपुर ला रही है। मुख्यमंत्री ने DGP M.L.Lather को इस ऑपरेशन में शामिल हर एक पुलिसकर्मी को अपनी तरफ से बधाई दी है। Rajasthan police के एफर्ट्स की, प्रयासों की मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने तारीफ की है। तो जाहिर तौर पर 2021 जो नया साल है, नए साल का पहला महीना और पहले महीने में Rajasthan police के लिए एक बड़ी खबर है, जब Papla Gurjar जो Rajasthan police के लिए सरदर्द था, बहुत बड़ी मुसीबत था, उसको Rajasthan police ने धर दबोचा है और उसकी पहली तस्वीर, पहली सुपर Exclusive तस्वीर सिर्फ और सिर्फ First India के पास है, जो दर्शक इस समय अपने टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं।
जी बिल्कुल शिवेंद्र, इस दौरान यह भी मानकर चलें कि जो Papla Gurjar यानी कि विक्रम सिंह यानी कि जो उधम सिंह के नाम से उसने अपना आधार कार्ड बनवाया है वो भी फर्जी है, क्योंकि ये मुमकिन बहुत कम है कि एक ही व्यक्ति के दो आधार कार्ड बन जाए, क्योंकि रेटिना स्कैन होता है, फिंगरप्रिंट स्कैन होते हैं, दो के एक साथ मुमकिन नहीं है।
देखिए, इसकी भी जांच Rajasthan police करेगी और अगर इसमें महाराष्ट्र पुलिस के अधिकारियों की कोई भूमिका है तो उसकी भी जांच की जाएगी। जैसा डीजीपी ने कहा कि ये सब अब जांच का विषय है और जब Papla Gurjar अब गिरफ्त में आ गया विजेंद्र, तो अब ये भी मानिए कि हर रोज एक नई खबर भी मिलेगी कि Papla Gurjar कहाँ फरारी काट रहा था, कौन उसकी मदद कर रहा था, कौन पॉलिटिकल बैकग्राउंड का आदमी उसको सपोर्ट कर रहा था, किसकी मदद से जिस समय वो भागा उस समय उसकी गिरफ्तारी नहीं हो पाई, एनकाउंटर नहीं हो पाया। लेकिन एक और Exclusive जानकारी हम दर्शकों को बताएंगे कि Rajasthan police कोल्हापुर में एनकाउंटर की तैयारी के साथ गई थी, यानी कि अगर Papla Gurjar जिस मकान से पकड़ा गया वहां पर मुठभेड़ की कोशिश करता, अगर वहां से वो पुलिस पर फायरिंग करने की कोशिश करता तो Rajasthan police फायरिंग की तैयारी से गई थी और इस पूरे ऑपरेशन की मॉनिटरिंग की है डीजीपी DGP M.L.Lather ने।
जी।
वो पल पल से यहाँ से निर्देश दे रहे थे जो टीम वहां पर मौजूद थी, यानी कि अगर Papla Gurjar वहां पर कोई गुस्ताखी करता तो Rajasthan police उसका एनकाउंटर भी कर सकती थी। एनकाउंटर की पूरी तैयारी के साथ Rajasthan police कोल्हापुर पहुंची हुई थी। विजेंद्र,
जी बिल्कुल शिवेंद्र, इस दौरान रणनीति के हिसाब से मैं दो चीजों को लेकर आपसे सवाल कर रहा हूं। पहला तो यह कि हो सकता है कि डीजीपी लाठर साहब ने इसलिए इस फोटो को वायरल नहीं किया हो क्योंकि वो नहीं चाहते हो कि कोई भी Papla Gurjar से जुड़ी हुई ऐसी तस्वीर सामने आए। ये First India की यकीनन उपलब्धि है कि सबसे पहले वो इस फोटो को दिखा रहा है। लेकिन मेरा सवाल यह है कि जब डीजीपी साहब ने कहा कि रूट अभी नहीं बताएंगे, वहां मुझे थोड़ा सा लगता है क्योंकि बहरोड में जो हुआ उसमें एक बार के लिए मान सकते हैं कि पुलिस अलर्ट नहीं होगी और इसलिए अचानक से जब 30 से 35 लोग Papla Gurjar को छुड़ाने आए तो शायद पुलिस असहाय हो गई हो। लेकिन यह वक्त था, पुलिस ये चुनौती देती कि हम इस रूट से आएंगे, हम इस तरीके से पपला को लेकर आएंगे और Rajasthan police इतनी मुस्तैद कि इस बार किसी की हिम्मत नहीं कि पपला को छू पाए।
बात आपकी सही है विजेंद्र, अगर सिर्फ इस कारण से पपला को आप सड़क मार्ग से बहरोड होते हुए नहीं लाएंगे कि ये उसका प्रभाव क्षेत्र है, यही वो जगह है जहां से Papla Gurjar पहले भागा था, तो जाहिर तौर पर Rajasthan police पर सवाल खड़े होंगे कि आखिर इतना क्या पपला बड़ा डकैत है, बड़ा गुंडा है, बड़ा बदमाश है जो दूसरी तीसरी बार लगातार आपको चैलेंज कर सकता है। तो मुझे लगता है कि इसके बारे में एम एल लाठर साहब को सोचना चाहिए। दूसरी बात जो आपने विजेंद्र कही कि डीजी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि फोटो नहीं देंगे, तो मुझे लगता है कि बतौर पत्रकार मैंने उसको चैलेंज के तौर पर लिया, क्योंकि अगर मैं पुलिस मुख्यालय कवर करता हूं, मैं Papla Gurjar का फोटो नहीं पा सकता, मैं नहीं ढूंढ सकता, तो मैंने तमाम कोशिश की, अपने जितने भी सोर्स थे उनसे बातचीत की और आखिरकार क्योंकि ये एक चैलेंज था कि पर्दे में, जैसा एम एल लाठर साहब कह रहे थे कि पर्दे में उन्होंने Papla Gurjar को पकड़ा, ये सही नहीं है, बिना पर्दे के भी पपला गुर्जर को कोल्हापुर में रखा गया है।
जी। जी।
तस्वीरें First India पर हैं जिनमें Papla Gurjar बिना मास्क।
अच्छा शिवेंद्र, आपने ये फोटो डीजीपी साहब के साथ शेयर कर दिया है, उनको अभी भी इंतजार है फोटो का।
मैं अभी कोशिश करूंगा, विजेंद्र अभी वो थोड़े से व्यस्त हैं, उनको मैं दिखाऊंगा कि हमारे पास Papla Gurjar का फोटो है जिसमें वो बिना पर्दे के नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, और आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा ऐसा नहीं कि पत्रकार ढूंढ नहीं सकते, आप पचास सवालों के जवाब से बच तो सकते हैं, लेकिन खोजी पत्रकारिता से नहीं बच सकते जो First India करता है। शिवेंद्र।
अब बिल्कुल देखिए, ये बिल्कुल बात सही है, लेकिन अभी इस समय तो Rajasthan police के लिए काफ़ी खुशी का दिन है और सारे जो बड़े पुलिस अधिकारी हैं विजेंद्र, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के बगल में एक और रूम है जहां पर अभी हैवी, जिसको कहते हैं अपन के हैवी ब्रेकफास्ट, वो अभी चल रहा है।
जी।
सारे पुलिस अधिकारी एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं। हवा सिंह घुमरिया जो कि जयपुर रेंज आईजी हैं और जिनकी अगुवाई में ये पूरी टीम गई हुई थी, उनसे जो वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं वो जानकारी ले रहे हैं, पता कर रहे हैं क्या बैकग्राउंड था, कैसे पता चला कि पपला कोल्हापुर में है, पहली बार कब टीम गई, आप कब जाके आए, कैसे अधिकारियों का चयन हुआ, कैसे तय हुआ कि किसको वहाँ भेजना है।
जी।
तो तमाम जानकारी जो सभी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं वो ले रहे हैं अंदर जो हवा सिंह घुमरिया हैं उनसे, और वो बता भी रहे हैं, साझा भी कर रहे हैं। वहीं एम एल लाठर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी पत्रकारों से बातचीत की है और उन्होंने यही कहा है कि जब Papla Gurjar एक बार यहाँ आ जाएगा, उसकी पेशी होगी और उसको जब रिमांड पर लिया जाएगा तो वो कोशिश करेंगे कि जो मीडिया के लिहाज से और सूचनाएं हैं जो जो उनके इन्वेस्टिगेशन में बाधा नहीं बने, ऐसी वो सूचनाएं पत्रकारों के साथ साझा करेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल शिवेंद्र, और चाहे वो पत्रकार हो या आम आदमी हो, सवाल पचास हो सकते हैं पुलिस से, लेकिन अंत में सब यही चाहते हैं कि अपराध पर नियंत्रण और अपराधी सलाखों के पीछे हो।
लेकिन जैसा मैंने अभी जब मैं पुलिस मुख्यालय के नीचे से लाइव कर रहा था,
अब उसके लिए पुलिस जो भी रणनीति बनाए उसका स्वागत तो किया ही जाना चाहिए, welcome किया जाना चाहिए। पत्रकार अपना काम करते रहेंगे, पुलिस अपना काम करती रहेगी, लेकिन क्या जिस महिला मित्र का जिक्र बार बार किया जा रहा है, जिस महिला मित्र के बारे में कहा जा रहा है कि उसकी पुलिस के अंदर, महाराष्ट्र में पुलिस के अंदर एक अच्छी पकड़ थी, क्या वो भी जयपुर आ रही है?
अब बिल्कुल देखिए, जो जानकारी मुझे मिली है कि जिस महिला मित्र को पकड़ा है उस महिला मित्र की जिम में कई बड़े पुलिस अधिकारी कोल्हापुर के जिम करने आते थे। यानी जो पुलिस के अधिकारी हैं उनको भी जो पपला की महिला मित्र थी वो ट्रेनिंग कराती थी, वो उनकी जिम ट्रेनर थी। और यही कारण था कि पपला ने उसको चुना, क्योंकि पपला को लगता था कि अगर कभी Rajasthan की पुलिस, हरियाणा की पुलिस या और कोई एजेंसी मुझे ढूंढते हुए यहाँ आ भी गई तो इस महिला के संपर्कों का मुझे लाभ मिलेगा। जो स्थानीय पुलिस है वो मुझे अलर्ट करेगी कि पपला पर अब खतरा है, पपला को पकड़ा जा सकता है। ये बिल्कुल सही है कि उसकी जो महिला मित्र है, जिया उसका शुरू का नाम है, उसको पकड़ लिया गया है और उसको भी Papla Gurjar के साथ लाया जा लाया जा रहा है Rajasthan.
जी।
वो भी अभी पुणे एयरपोर्ट पर मौजूद है और जब वो जयपुर आएगी तो जाहिर तौर पर उससे भी पूछताछ होगी कि उसका पपला से किस तरीके से संपर्क हुआ, आखिर पपला की और उनकी दोस्ती कैसे हुई, उनका मिलन कैसे हुआ और पपला कब वहाँ पहुँचा, कैसे दोनों ने, क्योंकि जैसा पुलिस से जानकारी मिली है कि जो उसकी महिला मित्र का जिम था विजेंदर, उसमें भी जो वो पपला था वो भी जिम ट्रेनर का काम किया करता था, यानी एक तरीके से पपला कोल्हापुर जाके अपराध की दुनिया से दूर हो गया था। वो एक लो प्रोफाइल जिंदगी बिता रहा था, एक सामान्य जीवन जीने की कोशिश कर रहा था और वो जो अपनी महिला मित्र की जिम थी उसमें मदद करता था, उसमें हाथ बटाता था। तो ये जो महिला मित्र है उससे भी पुलिस कई सवालों की लिस्ट तैयार करेगी, उससे पूछेगी कि पपला को आपसे किसने मिलवाया, जिसने मिलवाया क्या उसका भी कोई आपराधिक बैकग्राउंड है। तो जैसा मैंने कहा कि पपला की गिरफ्तारी के बाद पुलिस के पास बहुत सारे सवाल हैं पपला के लिए, जो जो पुलिस को आने वाले दिनों में पपला का बैकग्राउंड, किन किन लोगों ने पपला की मदद की, ऐसे कई पहलुओं को सुलझाने में मदद कर सकते
जी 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 बिल्कुल, अभी हो सकता है कि कई चेहरों से नकाब उतरे, लेकिन शिवेंद्र एक और कंफ्यूजन, क्योंकि मैं डीजीपी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुन रहा था, उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि Papla Gurjar जो पांच लाख का मोस्ट वांटेड है, पांच लाख का जिस पर इनाम है, उसको गिरफ्तार किया गया है। हमने बाकायदा दिसंबर 2020 का वो लेटर दिखाया जिसको संशोधित किया गया था और तीन लाख उसके जो एक तरीके से जो इनाम उस पर है उसको तीन लाख किया गया था। तो क्या उसके बाद फिर से संशोधन हुआ कुछ?
हैं। मुझे लगता है इसमें कंफ्यूजन है, क्योंकि जो आदेश मेरे पास है, जो आदेश मैंने अपने कैमरे से लाइव में दर्शकों को दिखाया था, वो आदेश तो यही है।
जी
तीस तारीख को गृह विभाग के संयुक्त सचिव हैं रामनिवास मेहता, उन्होंने एक आदेश जारी किया था जिसमें लिखा हुआ है कि Papla Gurjar की इनामी राशि एक लाख से बढ़ाकर तीन लाख की जाती है। तो ये मैं समझता हूं कि ऐसा हो सकता है, अभी हालांकि इसके बारे में मैं थोड़ा सा और विस्तृत पूछूंगा डीजी साहब को, लेकिन ऐसा हो सकता है कि जो तीन लाख की राशि है वो गृह विभाग की राज्य सरकार के स्तर पर हो और दो लाख की जो राशि है वो स्थानीय पुलिस या पुलिस मुख्यालय के स्तर पर हो।
जी जी और ये भी हो सकता है शिवेंद्र, शिवेंद्र ये भी हो सकता है कि शायद दो लाख हरियाणा के अंदर भी नाम है उसको जोड़कर पांच लाख कर दिया गया हो।
लेकिन डीजी ने
एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं।